अगला देखिए I have my breakfast at seven thirty in the morning मैं सुबह अपना ब्रेकफास्ट कब करता हूँ? साढ़े सात बजे सेवन थर्टी पे। अभी अभी मैंने आपको टेबल बताया था बेटे, ये जो मिनट्स चल रहे हैं फाइव का टेबल चल रहा है। थर्टी कहाँ आ रहा है? यहाँ पे आ रहा है सिक्स पे। तो डैट मीन्स हमें जो बड़ी वाली सुई है, वो कहाँ करनी है? सिक्स पे और छोटी सुई सेवन पे। जो ये पहले लिखा होगा तो छोटी वाली सुई बेटे उसकी तरफ़ करनी है, जो पहले वाली डिजिट है, ठीक है? और जो बाद वाले डिजिट्स हैं, बड़ी वाली सुई वहाँ पे आप शिफ्ट करेंगे, क्योंकि वो मिनट है, ये अवर है, ये मिनट है, ठीक है? और आपने परेशान नहीं होना धीरे धीरे आपको क्वेश्चन समझ में आएँगे, ठीक है? चलिए, अब आगे मूव करते हैं। ये देखिए I come back from school at one o'clock in the afternoon ठीक है? अब ये अब ये देखिए बेटे, यहाँ पे आपको क्या बोला गया है? यहाँ पे बोला गया है वन ओ क्लॉक ठीक है? कि एक बजे मैं आफ्टरनून में स्कूल से घर आता हूँ, ठीक है? तो फिर इसमें हमें क्या करना पड़ेगा? वन ओ क्लॉक यानी कि हमें वन ओ क्लॉक दिखाना है। तो वन ओ क्लॉक कैसे दिखाएँगे? बेटे, जो छोटी वाली सुई है वो वन की तरफ़ और जो बड़ी वाली है हैंड, उसको हम करेंगे ट्वेल्व की तरफ़। क्योंकि मैंने आपको अभी बताया था ना कि जो बड़ी वाली है हैंड, उसको आपने ऑलवेज ट्वेल्व की तरफ़ ही करना है। अगर पूरे कंप्लीट टाइम दिखाना है, one o'clock, two o'clock, three o'clock, four o'clock, ठीक है, इस तरह से टाइम दिखाना है, तो फिर आपको बड़ी वाली जो हैंड है उसको ट्वेल्व पे ही दिखाना पड़ेगा। ठीक है बेटे, क्योंकि वो कंप्लीट है, कंप्लीट टाइम, एग्जैक्ट टाइम है वो। ठीक है, इसी तरह से ये वाला क्वेश्चन देखिए, I go to play with my friends at five thirty in the evening. अब आपको पता है फाइव थर्टी, छोटी सुई तो कहाँ आएगी, फाइव पे। ठीक है, थर्टी अभी पीछे मैंने बताया था थर्टी का टेबल कहाँ चलेगा, सॉरी फाइव का टेबल कहाँ चलेगा, सिक्स पे थर्टी आएगा। ठीक है, फाइव सिक्स जा थर्टी, आप मल्टीप्लाई करवा के देख लो उसी टाइम। ठीक है, अगर यहाँ पे थर्टी के बजाय फोर्टी होता तो फोर्टी कब आता है, एट पे आता है, डैट मीन्स की सुई यहाँ पे आती। ठीक है बेटे, फाइव एट जा फोर्टी होता फिर। चलिए अब हमें इसको थर्टी पे करना है, यानी कि सिक्स पे। ठीक है, थोड़ी सी बड़ी बनानी है इस वाली हैंड से, ये वाला हैंड बड़ा होगा। चलिए अब आगे चलते हैं।